क्वेश्चन है कि दो समान मूलधन क्रमशः सात परसेंट, पाँच परसेंट साधारण ब्याज पर उधार दिए जाते हैं। पहला मूलधन दूसरे मूलधन की तुलना में 18 महीने पहले वसूल किया जाता है। दोनों धनराशियों के लिए उसके समय के अंत में जो अमाउंट मिल रहा है दोनों को कितना पैंतीस सौ पैंतीस रुपये मिल रहा है। तो आपको बताना है कि मूलधन जो है आपको ज्ञात करना है। देखिए क्वेश्चन में कह रहा है कि दो समान जो है मूलधन समान है, दो राशि है, यहाँ पर जो समान है प्रिंसिपल, इनके जो वर्ष के अंत में जो भी इनको अमाउंट मिल रहा है वो भी समान मिल रहा है। तो हम कह सकते हैं कि इन, इनको जो एसआई मिला होगा, जो इनको एसआई मिला होगा वो भी क्या मिला होगा, सेम मिला होगा। एसआई भी क्या मिला होगा, सेम मिला होगा। यानी कि हम कह सकते हैं कि एसआई जो होता है वो क्या होता है, directly proportional to P into R into T होता है। लेकिन यहाँ पर जानते हैं क्वेश्चन में कह रहा है कि जो मूलधन है वो क्या है, समान है। मूलधन क्या है, समान है, और दोनों पर एसआई भी जो है हमें समान मिल रहा है। यानी कि अगर दो संख्याओं का, अगर दो संख्याओं का प्रोडक्ट जो है वो कांस्टेंट है तो रेट रेट का जो रेशियो हम लेंगे तो उसका रिवर्स जो है वो टाइम का रेशियो हो जाएगा। यानी कि अगर रेट का रेशियो हमें दिया रहेगा एक्स इंटू वाई तो टाइम का जो रेशियो हो जाएगा वाई इंटू एक्स हो जाएगा। आई होप ये चीज़ आपको समझ में आ रहा होगा। चलिए अब क्वेश्चन पर हम देखते हैं कि क्वेश्चन में क्या करें। रेट का रेशियो कितना दिया गया है भाई, रेट का रेशियो आपको दिया गया है सात अनुपात पाँच दिया गया है। यहाँ से टाइम का रेशियो हम जब निकालेंगे तो ये क्या हो जाएगा, पाँच अनुपात सात हो जाएगा। और एक जो धनराशि है वो पाँच यूनिट पहले चुका दी जा रही है एज कंपेयर टू सात, यानी कि सात के कंपेयर में जो है ये पाँच यूनिट पहले चुकाई जा रही है, फिर सात यूनिट पहले चुकाई जा रही है। यानी कि दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है, दो यूनिट का। यानी कि एक जो धनराशि है दो यूनिट पहले चुकाई जा चुकी है, लेकिन दो यूनिट के वैल्यू जो है क्वेश्चन में कितना दिया गया है, अठारह दिया गया है। तो एक की वैल्यू कितनी आ जाएगी, नौ आ जाएगी। एक की वैल्यू नौ आ जाएगी तो यहाँ से टाइम हमारा निकल कर आ जाएगा, या तो पाँच से निकाले या फिर सात से निकाले, एक ही आएगा। पाँच से निकालेंगे तो कितना आएगा, पैंतालीस साल, सॉरी पैंतालीस मंथ हो जाएगा, क्योंकि मंथ में डाटा हमें दिया गया है। यानी कि हम यहाँ से कह सकते हैं कि हमें टाइम निकल कर आ गया, टाइम कितना निकल कर आया, पैंतालीस निकल कर आया। रेट हमें निकल के, रेट कितना है पहले धनराशि पर सात परसेंट, रेट कितना है सात परसेंट है। हम बटा में बारह कर देते हैं, यहाँ से तीन चौके बारह और तीन पाँच पंद्रह, पंद्रह तिया पैंतालीस, ठीक है। तो पंद्रह सते पचहत्तर, पंद्रह सते एक सौ पाँच, पंद्रह सते एक सौ पाँच, एक सौ पाँच बटा में कितना हो जाएगा, चार परसेंट। एक सौ पाँच बटा में कितना हो जाएगा, चार परसेंट। यानी कि हम कह सकते हैं कि रेट हमारा निकल के कितना आएगा, एक सौ पाँच बटा में चार परसेंट। टाइम हमें निकल कर आया है कितना, पैंतालीस साल। और धनराशि को हम क्या मान लेते हैं, सौ मान लेते हैं। यानी कि सौ के धनराशि पर एक सौ पाँच परसेंट, एक सौ पाँच बाई चार परसेंट हमें क्या मिल रहा है, इंटरेस्ट मिल रहा है। तो यहाँ से हम अमाउंट निकाल सकते हैं, बिल्कुल निकाल सकते हैं यहाँ से अमाउंट। तो अमाउंट हमारा कितना निकल के आ जाएगा, यहाँ से अमाउंट हमारा कितना निकल के आ जाएगा, अमाउंट हमारा निकल गया चार सौ और एक सौ पाँच जोड़ेंगे तो कितना जाएगा? पाँच सौ पाँच बटा में चार। अमाउंट हमें निकल कर कितना जाएगा? पाँच सौ पाँच बटा में चार। मेरे भाई पाँच सौ पाँच बटा में चार की जो वैल्यू है क्वेश्चन में कितनी दी गई है? पैंतीस सौ पैंतीस रुपये। कितनी दी गई है? पैंतीस सौ पैंतीस रुपये। एक की वैल्यू कितनी आ जाएगी? पैंतीस सौ पैंतीस अपॉन में कितना हो जाएगा ये आपका? पाँच सौ पाँच इंटू चार। हमें निकालना कितना है? मूलधन निकालना है। मूलधन को हमने कितना माना है? प्रिंसिपल को सौ माना है। हम सौ की वैल्यू कितना जाएगी? सौ हो जाएगा यहाँ से। देखिए पाँच एकम पाँच और ये हो जाएगा, ये कितने बार में जाएगा? बीस बार में। एक सौ एक से ये कितने बार में जाएगा? पैंतीस बार में जाएगा। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि पैंतीस दुनिया कितना होता है? सत्तर, यानी सात सौ गुना चार करेंगे तो हो जाएगा कितना आपका? अट्ठाईस सौ। तो मूलधन हमारा जो निकल के आ जाएगा प्रिंसिपल, वो हमारा कितना आ जाएगा? अट्ठाईस सौ रुपये, ऑप्शन नंबर सी। क्वेश्चन काफ़ी आसान है भाई, बस आपको सिर्फ समझना है कि जब दो मूलधन समान दिया रहे, रेट यहाँ पर दिया गया है, रेट के रेट में जो टाइम दिया गया है कि एगो एक एक जो है मूलधन कुछ समय पहले चुकाया जा चुका है, तो यहाँ से हम जस्ट आपको क्या करना है कि टाइम जो रेट का रेशियो रहेगा उसे रिवर्स कर देंगे, टाइम का रेशियो निकल के आ जाएगा। अगर यहाँ पर टाइम दिया रहे तो इसको रिवर्स कर देंगे तो रेट का रेशियो निकल के आ जाएगा। इस कंसेप्ट को आप अपने दिमाग में डाल दीजिएगा।